सर्दियों के मौसम में अगर गुड़ की चाय मिल जाए तो क्या कहने। लेकिन सबसे बड़ी एक समस्या कि गुड़ की चाय बनाने जाओ तो गुड़ की चाय फट जाती है। यही आप लोगों का सवाल रहता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी गुड़ की चाय बनानी, और वो भी बिल्कुल भी नहीं फटेगी। और वीडियो पूरा देखना, लास्ट तक मैं आपको दिखाऊँगी कि चाय बिल्कुल नहीं फटती है और इसमें एक ट्रिक है, ठीक है। तो चाय बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक कप पानी, और अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे मसाले। तो एक कप पानी मैंने छोटा कप लिया है, आप जैसे भी बनाना चाहें उस तरीके से बना सकते हो। अब इसमें डालने के लिए यहाँ पे लेना है अदरक एक इंच का टुकड़ा, और उसके बाद में दो इलायची छोटी वाली यानी कि हरी इलायची, और इसके बाद में हम डालेंगे इसमें दो लौंग और दो से तीन काली मिर्च, ठीक है। काली मिर्च और लौंग ऑप्शनल है। अगर मैंने ये बताया जैसे कि गुड़ की चाय मैं आपको बताने जा रही हूँ, तो अगर आपके सर्दी जुकाम है, खांसी है, तो आप इस चाय में लौंग और काली मिर्च को ऐड कर सकते हैं। अगर लौंग काली मिर्च नहीं है तो आप इसमें तुलसी की पत्ती डाल सकते हो। अगर खांसी जुकाम है, बहुत अच्छा होता है खांसी जुकाम बुखार के लिए। तो अब हम क्या करेंगे, इन सारी चीज़ों को हम कुचर लेंगे यानी कि कूट लेंगे, ठीक है। काली मिर्च और ये जो लौंग है, आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो उसको ये फ़ायदा करेगा, ठीक है। खांसी आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो अब यहाँ पे हम डालेंगे इसमें अदरक, लौंग, काली मिर्च और इसके साथ साथ हरी इलायची। सारी चीज़ों को मैंने कूट करके जब पानी हल्का सा गर्म हो गया है तो इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे चाय की पत्ती। तो एक चम्मच यहाँ पे मैंने चाय की पत्ती ली है। अगर आप स्ट्रॉन्ग चाय पीते हैं यानी कि कड़क चाय पीते हैं तो आप इसमें और भी पत्ती ऐड कर सकते हो। अब इसके बाद में आपको डालना है गुड़। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल छोटा सा गुड़ का टुकड़ा डाल रही हूँ और ये आराम से इसको मेल्ट होने दें, ठीक है। अभी इसमें हमें दूध वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। अभी मैं दूध डालने का ट्रिक बताऊंगी तो वीडियो पूरा देखना। गुड़ की चाय आपकी कभी नहीं फटेगी। आप जब मेरे तरीके से बनाओगे तो आपके गुड़ की चाय कभी भी नहीं फटेगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको हम खौला लेंगे और अब आप देख सकते हैं पूरा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है यानी कि मिक्स हो चुका है पानी में। अगर आप गुड़ का टुकड़ा नहीं डालना चाहते हैं तो थोड़ा कुचल के भी गुड़ को डाल सकते हो, ठीक है। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें चाय की पत्ती, गुड़ सारा मेल्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं चाय की पत्ती सारा अर्क भी आ गया है और गुड़ तो हमारा अच्छे से घुल गया है। अब इसके बाद में दूध डालने का तरीका क्या है, दूध आपको सिंपल नहीं डालना है, दूध आपको इस तरीके से खौला करके यानी कि दूध में जब एक उबाल आ जाए, गरम दूध को, गरम गरम दूध को आपको चाय में डाल देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस चाय में, चाय के पानी में भी उबाल आ रहा है और यहाँ पे मैंने दूध को गर्म कर लिया है, तो गर्म दूध को अब हम इस चाय में डाल देंगे। दोस्तों ये था हमारा ट्रिक दूध डालने का।
आप इस तरीके से गुड़ की चाय बनाओगे दूध डाल करके, गर्म दूध डाल करके, तो आपके गुड़ की चाय कभी भी नहीं फटेगी। सर्दियों के मौसम में ये जो गुड़ की चाय होती है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। दोस्तों गुड़ में भरपूर मात्रा में आयरन होता है। और अब हम क्या करेंगे, इस चाय में उबाल आने देंगे। आप बिल्कुल ना डरें, चाय आपकी गुड़ की बिल्कुल भी नहीं फटेगी। अब मैं इस चाय के आपको फ़ायदे भी बताती हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, चाय में एक उबाल आने देंगे और उसके बाद में हम थोड़ा सा गैस स्लो करके इसको हल्का सा स्लो करके और इसको हम उबलने देंगे चाय को, ताकि ये चाय अच्छे से कड़क हो सके और सारा अर्क हमें इस चाय में मिल सके। आप देखना चाय बिल्कुल नहीं फटेगी और मैं आपको दिखा भी रही हूँ कि ये चाय बिल्कुल भी नहीं फटी है। अब अगर दोस्तों आप गुड़ की चाय पियोगे, स्टेमिना बढ़ेगी, आंखों की कमजोरी में फ़ायदेमंद होता है ये गुड़। और गुड़ जो होता है हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, क्योंकि गुड़ में कैल्शियम, आयरन, विटामिन, पोटेशियम भरपूर मात्रा में होता है और ये दिमाग को भी स्वस्थ रखता है। तो मैं इस वीडियो में आपको चाय तो सिखा ही रही हूँ गुड़ की चाय बनाने के लिए, लेकिन इसके साथ साथ मैंने आपको गुड़ के फ़ायदे भी बता दिए हैं। अब आप देखिए, मैं चमचे की मदद से आपको चाय दिखा रही हूँ कि चाय यहाँ पे कहीं फटी है, आप खुद देखिए। ये गुड़ की चाय है, ये बिल्कुल भी नहीं फटी है, एक परसेंट भी नहीं फटी है। आप अगर मेरे तरीके से गुड़ की चाय बना करके पियोगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, यानी कि चाय आपकी बिल्कुल नहीं फटेगी। इसमें बस एक ही ट्रिक यही है कि आप जब दूध डालें चाय में तो गर्म दूध डालें, डायरेक्ट सारा सामान एक साथ ना डालें, गर्म दूध डालें। और इस तरीके से अगर आप चाय को पाँच मिनट के लिए खौला लेंगे सिम आंच पर, तो आप देखना चाय में दो गुना नहीं बल्कि चार गुना स्वाद हो जाएगा। तो ये देखिए, मैं आपको बार बार चमचे की मदद से चाय को दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं डायरेक्ट कि बिल्कुल भी चाय हमारी नहीं फटी है। अब आप देख सकते हैं चाय हमारी बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसको छान लेंगे। तो दोस्तों आप पीजिएगा और आपको इतना अच्छा टेस्ट लगेगा इसका चाय का कि मैं आपको क्या बताऊं। और जो चाय की जो प्रॉब्लम आप लोग बताते हैं कि चाय फट जाती है गुड़ की, तो गुड़ की चाय बिल्कुल नहीं फटेगी, मेरे तरीके से बनाइए। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस जरूर करना, जिससे क्या होगा, यानी कि बेल आइकन को जरूर दबा देना, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन सूचना आपको मिलेगी, क्योंकि मैं जो नई वीडियो में अपलोड करूंगी उसकी सूचना आपको एक सेकंड में मिल जाएगी। तो अब आप देखिए यहाँ पे जो हमारी चाय है बनकर के तैयार हो चुकी है, ठीक है। अब आप इस चाय का लीजिए आनंद सर्दियों के मौसम में। दोस्तों सर्दियों के मौसम में गुड़ की चाय बड़ी मस्त लगती है, तो पी करके देखिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप इस चाय को बना करके देखिएगा और बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि चाय फटी कि नहीं फटी, ठीक है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कम पत्ती की चाय बनाई है। अगर आप बहुत ज़्यादा कड़क पत्ती पीते हैं तो आप पत्ती को थोड़ा सा और ऐड कर देना। चलिए चाय की चुस्की लीजिए और मुझे कमेंट करके फटाफट से बताइए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं नई वीडियो के।